हम सिर्फ अखबार के पढ़ने पलड़ते हैं उसमें एक निउस समझते हैं उसको एक केस समझते हैं और और एटी से 90% केस तो जो हो रहे हैं वो घर की चार दिवारी में अपने ही घर के लोग कर रहे हैं बहुत सारी surgeries हमारे सरकारी hospitals में बच्चों की छोटे बच्चों की होती है प्राइविट पार्ट्स की क्योंकि after their rap they have to be operated जो रेप की केटेगरी में नहीं डाली जाती है तो इस्पताल चुपचाप करते थे हैं एक बच्ची अनटेंडट पड़ी थी तो मैंने ऐसे पूछा क्या कोई सर्जरी हुआ है या क्या हुआ तो नर्स ने मुझे बताया कि इसका बलतकार हुआ है दो साल की बच्ची का आप फोटो और वीडियो देखके तो आप घबराई जाएं आप देखी नहीं सकते क्या बुरा हाल किया उंतर इंड़ों ने गुडगाओं में नौकरी करके लॉटरी थी अपनी पहली सेलरी लेके लॉटरी थी लाल रंग की इंडिका में वो नो ने ड्रैक किया उसको भलातकार किया बहुत बुरी तरह से उसको प्रतारित किया और रिवाडी में जाकर कहीं उसको पहंक दिया सबसे ज्यादा है आती ही वही है जब जुडिशिल लेवल से हमें नराशा मिलती है आप एक तरफ से रेक को कहरे जगन्य अपराद है दूसरी तरफ आके कोई परोल पे बाहर कोई एक्विटल ले रहा है जिस तरह के वो लोग थे जो एटिट्यूट था उसमें से दो सगे भाई थे उन्होंने बहुत बोस्ट करके बताया कि हमने उसको जब वो चिला रही थी और हमें गालिया दे ती तो मने यहां पर उसकी ब्रेंडिंग कर दी कि तुम मतला दे रो थी उस हेरिंग पर उन्होंने देखा यह तो बॉड़ी बहुत फ्रेश और सुन्दर लग रही है जी लड़की है वो विटनेस है अपने केस की शी जस्ट विटनेस इना केस उसके साथ कोई सेंस्टिविटी से बीहवनी किया जाता और जो की मूवीज में भी दिखाते हैं जैसे बार-बार वोई सवाल पूछे जाते हैं पूछे जाते हैं exactly वैसे ही पूछे जाते हैं जैसे दामीनी फिलिम में दिखाते हैhen मुझे ओवरल फ्रस्टेशन तो यह है कि कुछ क्यों नहीं बदल रहा आज यह समय आ गया है कि हम कहते हैं न्याय मिल जाए न्याय मिल जाए अपने आप नहीं मिलता है